यहाँ खेत में फसल लहलहाए, सम्मान से किसान भी मुस्काए। यहाँ बिजली से हर घर जगमगाए, विकास की प्रवाह में मन हरसाए। शिक्षा है, रोजगार है, विकास की बयार है, सड़क है, अस्पताल है, चाहे खुशियों की बहार है। बिना संगीत के ही थिरके है पाँव। है स्वर्ग से सुंदर गांव गिरां, सुखी संपन्न है अपना गांव गिरां। है स्वर्ग से सुंदर गांव गिरां, सुखी संपन्न है अपना गांव गिरां।
मैं हूं रवि प्रकाश और यह कार्यक्रम है gaongiraw। अप्रैल का दूसरा सप्ताह चल रहा है और यह वक्त है जब हम तैयारी करने लगते हैं कि भाई खरीफ जो है खरीफ की खेती हमें करनी है तो क्या तैयारियां करनी चाहिए और क्या कुछ। तो इसलिए आज के कार्यक्रम में हम लोग बात करना चाहते हैं खरीफ फसलों की तैयारी, उसकी खेती कैसे की जाए, उसके वैज्ञानिक तौर तरीके और क्या उपाय किए जाने होते हैं, पहले से क्या प्रिकॉशन लिया जाता है, क्या सावधानियाँ बरती जाती हैं, इन सब चीज़ों पर बात करना चाहते हैं अगले आधे घंटे तक। और इस पर बात करने के लिए हमने खास मेहमान को स्टूडियो में बुलाया है। हम स्वागत करते हैं डॉक्टर नीरज कुमार साहब का, जो बिरसा कृषि विश्वविद्यालय में वरिष्ठ वैज्ञानिक हैं, दलहन विभाग के, जो दलहन की खेती से संबंधित विभाग है उसके, और पहले भी हमारे कार्यक्रमों में आते रहे हैं और अलग-अलग विषयों पर हम लोगों ने विस्तार से चर्चाएं पहले के कार्यक्रमों में भी की हैं। और आज के कार्यक्रम में खरीफ पर चर्चा करेंगे तो मुझे पूरी उम्मीद है कि जो बातचीत हम करेंगे उससे आपको फ़ायदा होगा। बहुत सारी चीज़ें आप जानते भी होंगे पहले से और कुछ चीज़ें जो आप नहीं जानते होंगे उनको आप एडिशनली ऐड ऑन करेंगे, उसको जोड़ेंगे अपनी खेती में तो आपकी खेती को फ़ायदा होगा। तो सर स्वागत है आपका हमारे इस कार्यक्रम में।
नमस्कार।
और पहले तो यही बताइए कि हम लोग जो समझते हैं वो यह है कि भाई मई जून में, जून से खरीफ की खेती की जानी चाहिए, लेकिन अभी का जो वक्त है, जैसे अप्रैल आधा बीत गया, आज बारह तारीख है, तो मतलब जून के आने में लगभग ढाई महीने का वक्त है, ढाई महीना नहीं बल्कि डेढ़ महीने का वक्त है।
जी।
तो अभी किसानों को क्या करना चाहिए जो अगर उनको खरीफ की खेती करनी है तो?
किसान भाइयों जोहार। जैसा सर ने मेरे से पूछा है कि अभी हमारे किसान भाइयों को क्या करना चाहिए, हम सभी जानते हैं कि हम लोग वर्षा आधारित खेती करते हैं और पूरी तरह से चाहे वो खेत की जुताई हो या फिर फसल का लगाना हो, सब ऊपर वाले की मेहरबानी पे चलता है। और ये मेहरबानी कब हो जाए, कब रुक जाए, हमें पता नहीं है। तो हमें सफलता के लिए थोड़ी तैयारी तो करनी होती है और ख़ास करके जो खेती किसानी है इसमें बहुत सतर्क रहने की आवश्यकता है। जो चीज़ें इसमें ज़रूरी है उसका इंतज़ाम पहले से सोच के करना होता है। अगर, अगर आपको पता है कि हमको खेत की जुताई करनी है, यहाँ पे बगैर पानी पटाए या ऊपर से जब वर्षा गिरती है उसके बाद ही हम हल चला सकते हैं, ट्रैक्टर चला सकते हैं खेतों में, जुताई तभी हो सकती है। और जैसे ही मौका मिलता है, अगर आपकी फसल खेतों में नहीं लगी हुई है, अगर बहुत कम किसान हैं जो मूंग वगैरह की खेती करते हैं, गर्मा मूंग की खेती करते हैं, अदरवाइज़ जो टाड़ ज़मीन है वो तो एकदम से खाली होगी अभी। तो अगर आपका खेत खाली है, क्योंकि रबी फसल की कटाई चल रही है या फिर ख़त्म होने वाली है या ख़त्म हो चुकी है, अभी हम लोगों ने अपने खेतों में कटाई पूरी कर ली है। तो ऐसे में जैसे ही मौका मिलता है, वर्षा जैसे ही होती है, उस तरह से आप मुस्तैद रहें, तुरंत खेत की गहरी जुताई करके खेत को छोड़ दें। इसके फ़ायदे बहुत सारे हैं। एक एक तो एकदम एकदम से जो फ़ायदा नज़र आता है वो है कि खरपतवार की समस्या का कम हो जाना। इतनी बाहर गर्मी पड़ रही है, अगर आप गहरी जुताई करते हैं, मिट्टी को पलट के छोड़ देते हैं, तो खरपतवार ऐसे ही नष्ट हो जाएँगे, मर जाएँगे। दूसरी जो समस्या है कीट या फिर कीड़े मकोड़े की, उनका भी खात्मा हो जाता है। वो भी जगह बनाए बैठे होते हैं छुपे। अगर गहरी जुताई आप करके खेत की अच्छी तरह से तैयारी करते हैं तो कीड़े मकोड़े की समस्या भी आने वाले आपके खरीफ फसलों में कम हो जाती है। तो दो फायदे सीधे सीधे नज़र आ रहे हैं। एक तो खरपतवार का कम होना, जो कि बहुत बड़ी समस्या है बरसात के समय में हमारे खेतों में। दूसरी कीड़े मकोड़े की समस्या, क्योंकि बार बार अगर आप फसल चक्र नहीं लगाते हैं, नहीं अपनाते हैं, फसल चक्र मतलब फसलों का बदलाव। हम लोग बार बार कहते हैं कि एक बार हमको खरीफ में दलहनी लगाना है तो एक बार शस्य फसल लगाना है, क्योंकि आपको जो उर्वरक चाहिए होता है, रासायनिक उर्वरक जो पौधों को चाहिए होता है, वो अलग अलग उसकी ज़रूरत होती है। फसलें जब आप बदलते हैं तो उसकी आवश्यकता कम होती है। जैसे ही दलहनी फसल लेंगे तो नेत्रजन की आवश्यकता कम होगी, जब आप धान लगाएँगे तो नेत्र नेत्रजन की आवश्यकता ज़्यादा होगी। तो हमको फसलों का रोटेशन, बदलाव, क्रम जो है वो बदलना आवश्यक हो जाता है। तो इसका भी ध्यान हमारे किसान भाइयों को रखना चाहिए। और जो भी ज़रूरी चीज़ें हैं, अगर हम पहले से सोच के उसका इंतज़ाम कर लेते हैं तो आखिरी समय में, जैसे एक उदाहरण ले रहे हैं, किस्मों का चुनाव करते हैं, किस्में नहीं मिलती हैं, बीज जो है वैरायटी आपको नहीं मिल पाती है समय पे, लेकिन अगर आप इस समय सोच लेंगे कि हमको फलां फसल लगाना है, ये किस्म लगानी है, इतनी अवधि की लगानी है, तब डेफिनेटली ज़रूर आप इंतज़ाम कर पाएंगे। तो हम आपको थोड़ा सा जागरूक करने आए हैं कि यही सही वक्त है जब हम अपनी तैयारी शुरू कर दें खरीफ फसलों को लगाने की।
अच्छा सर, जो आप किस्मों की बात कर रहे थे, जो फसलें हैं खरीफ की या जो किस्में हैं, उनका चुनाव कैसे करते हैं? हर बार हम लोग चर्चा इस पर करते हैं अलग अलग फसलों के लिए, लेकिन ज़रा विस्तार से समझाइए कि खरीफ में अगर हमको फसल चुनना हो झारखंड के भौगोलिक दृष्टिकोण से, तो कौन सी फसल चुननी चाहिए और किस्में चुननी हो तो किस्में कौन सी चुननी चाहिए, कैसे लाभ मिलेगा?
और ये ये बहुत ही बढ़िया प्रश्न है।
बढ़िया इसलिए क्योंकि पहले तो हमको फसल चुनना होता है, फसल के बाद किस्मों के बारे में जानना होता है कि कौन सी किस्म हमारे प्रदेश में अनुशंसित है। फसलों में जैसे अगर आप धान की फसल लगा रहे हैं तो धान हमारे यहाँ की प्रमुख खरीफ की फसल है, तो इसको आप मध्यम और नीचे वाली ज़मीन पर लगाएं, कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन ऊपरी ज़मीन, टार ज़मीन पे आप किसी भी हालत में धान की खेती बंद कर दें, क्योंकि रिम्यूनरेटिव नहीं है, फ़ायदेमंद नहीं है, आपका लागत भी नहीं निकल पाता है। और इसके बदले आप ऊपरी ज़मीन में जो दूसरी दलहनी फसलें हैं, अरहर है, उड़द है या फिर दूसरी अन्य फसलें हैं, उसको आप लगाएं और वो आपको ज़्यादा उपज दे देगी। लेकिन आप ज़रूर लगाएं, मध्यम जो ज़मीन है या जो नीचे की ज़मीन है उसमें धान की फसल अवश्य लगाएं, क्योंकि उसको आप लगाते हैं और साल भर खाते हैं। हाँ, ये ज़रूर ध्यान देना है कि हम ऐसी फसल का चुनाव करें जो फिर रबी फसल को ध्यान में रखते हुए, ऐसा ना हो कि आपका रबी फसल लेट हो जाए, उसकी बुआई लेट हो जाए, तो ख़ास अवधि का भी हमको ध्यान रखना होता है। जैसे एक मैं उदाहरण से आपको समझाना चाहता हूँ कि ये राइस फैलो में बहुत चर्चा हो रही है कि राइस फैलो में पल्सेज को एकरेज बढ़ाना है, उनका क्षेत्रफल बढ़ाना है। राइस फैलो मतलब, राइस फैलो का मतलब हुआ धान कटने के बाद जो खेत खाली होता है, तो ये धान कटने के बाद खेत तभी खाली होगा, तभी उपयोगी होगा, तभी आप उसमें फसल लगा पाएंगे जब समय पे धान कटेगा। ठीक है, समय पे धान कटने के लिए ज़रूरी है कि जल्दी तैयार होने वाली कम अवधि की धान की किस्में आप जानें, उसको खेत में लगाएं, तभी तो वो कट पाएगा और रबी फसल आप ले पाएंगे। अगर आप लंबी अवधि, अब समा मसूरी आप ले रहे हैं जिसको आप या फिर स्वर्णा आप ले रहे हैं, तो सभी जानते हैं कि ये कम से कम 145 दिन समय लेगी पक कर के तैयार होने में, कटने में। तो जब इसको आप लगाएंगे तो रबी फसल कहाँ से आप लगा पाएंगे, और इसको लगाने के लिए फिर आपको निचली ज़मीन पे जाना होगा। और अमूमन मध्यम ज़मीन जो आपका होता है जिसमें आप दूसरी फसल रबी में लेते हैं, क्योंकि उसमें थोड़ी थोड़ी नमी रहती है, समय पे आप कटाई करेंगे तो जो रेसिड्यूअल मॉइस्चर हम लोग अपनी भाषा में कहते हैं, जो नमी खेत में बची रहती है, उसका उपयोग हमारे किसान भाई बहन कर पाएंगे और उस नाते दूसरी जो रबी की फसल है उसकी बुआई हो जाएगी। बाद में जब अंकुरन हो गया, पौधे बड़े होने लगे, तो बाद में आपको ज़रूर वर्षा एक आधा बार मिलेगी जिससे कि आपकी फसल हो जाएगी। जिस जिस हमारे किसान भाई के पास सिंचाई की सुविधा है, रबी में सिंचाई की सुविधा और कम होती है, हम 12 प्रतिशत पंद्रह प्रतिशत तक खरीफ में सिंचाई की सुविधा वाली खेत हमारे पास है, उधर रबी में और कम हो जाता है, आठ प्रतिशत जैसा हो जाता है। तो हमारे पास सिंचाई की सुविधा नहीं है, तो हमको ये ज़रूर ध्यान देख, देख, दे, देना है कि हमको जो खेत में नमी है उसका उपयोग करना है।
तो जैसे आप धान में सहभागी धान है 115 दिन में कट जाएगी। आपको नवीन है, आपके पास दूसरी जो जितना भी बिरसा धान सीरीज है 108, 109, 110, ये बहुत जल्दी कटती है, 100 दिन के अंदर कट जाती है। बिरसा सुगंधा जो है वो भी जल्दी कर कट जाती है। बीबीडी 203 है, ये भी 125 दिन। तो इन किस्मों का अगर हम जब तक जानेंगे नहीं, जब तक बीज का इंतजाम नहीं करेंगे, वो हमारे पास उपलब्ध नहीं होगा, तब तक हमारे किसान भाई लगाएंगे कैसे उसको। तो खेत की तैयारी में आपको ये भी ध्यान दे, देना होगा कि जो आपका जो जिस खेत में आप रोपा करने जा रहे हैं वहाँ से बहुत दूर आपका बीज स्थली नहीं हो, जहाँ पे आप सीडलिंग डालेंगे वो बहुत दूर भी नहीं होना चाहिए, सिंचाई की सुविधा होनी चाहिए, आपको उर्वरक का प्रयोग करना पड़ेगा। कहते हैं ना कि जो नेत्रजन है वन मीटर स्क्वायर में कम से कम आपको थोड़ा थोड़ा नेत्रजन, फास्फोरस, पोटास सब देना होगा। तो आपको ये जानना होगा कि खेत अब अब अगर आप वर्षा होने वाली होगी, खेत मेड़ दुरुस्त नहीं करेंगे, आप पाटा नहीं चलाएंगे, समतलीकरण जो होता है वो बहुत मायने रखता है, क्योंकि ऊंचा नीचा अगर खेत होगा तो फिर कहीं पानी ज़्यादा रुकेगा, कहीं पानी की नमी की कमी हो जाएगी, तो इससे भी समस्या आती है। तो आपको जैसे आप धान धान धान, मक्का मक्का मक्का, दलहन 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 नहीं लगा सकते हैं। अगर आप दलहन लगा रहे हैं तो तेलहन के बारे में सोचिए, आप फिर दूसरे सस्य फसल मक्का के बारे में सोचिए। तो इस तरह से अगर आप फसल का बदलाव करते हैं, फसल चक्र को अपनाते हैं, तो आपकी जो मिट्टी है, हम लोग इन दिनों बात कर रहे हैं कि हम मिट्टी को ऐसा रखें, खेती करके ऐसा बनाए रखें कि जो आने वाला जनरेशन है वो उसका फ़ायदा उठा सके, वो सही फसल सही उपज ले सके। ये तभी होगा। सस्टेनेबल agriculture की बात हम करते हैं और क्रॉप रोटेशन नहीं करेंगे, या फिर हम ऑर्गेनिक फार्मिंग नहीं करेंगे, या फिर हम बैलेंस डोज ऑफ फर्टिलाइज़र का यूज़ नहीं करेंगे। आप आप अगर सिर्फ एक ही तरह का उर्वरक इस्तेमाल करेंगे, सारा चीज़, अगर हम अपने खाने में चावल के साथ दाल नहीं लें, सब्जी नहीं लें, तो सारे पोषक तत्व तो हमारे शरीर को नहीं मिलेंगे। इसका खास ध्यान हमारे किसान भाई बहनों को रखना है।
अच्छा सर, खेत की तैयारी की बात आप कर रहे थे जब शुरू हम लोगों ने किया था कार्यक्रम की शुरुआत जब की थी तो तो खेतों की तैयारी जब किए करते हैं किसान, उस वक्त उनको क्या क्या ख्याल रखना चाहिए, क्या सावधानी बरतनी चाहिए?
अ, हमारे किसान भाई बहुत अनुभवी हैं, जानते भी हैं। आपको सबसे पहले जो टार ज़मीन है उसमें अम्लीयता है, उसमें आपको तीन चार क्विंटल 300 से 400 केजी चूना डालना होगा, तब वो आपकी जो मिट्टी है वो न्यूट्रल मतलब ठीक ठीक हो जाएगी प्रति हेक्टेयर।
प्रति हेक्टेयर। जी।
प्रति हेक्टेयर 300 से 400 केजी चूना डालेंगे आप।
दूसरी चीज़ है सबसे ज़रूरी, सड़ी गोबर की खाद डालना। वो हमारे यहाँ अगर मवेशी है हमारे किसान भाई बहन के पास, लेकिन वो कच्ची गोबर की खाद नहीं डालें, क्योंकि फिर वो फिर टर्माइट या दूसरे जो कीड़े मकोड़े हैं वो उनको फिर परेशान करेंगे, उनकी फसल जब लगेगी तो फिर। इसीलिए सड़ी हुई गोबर, क्योंकि ये टॉक आज की जो वार्ता है इसलिए आवश्यक है क्योंकि अभी से आप गोबर को सड़ाना शुरू करें, पिट बना करके डाल दें, ढक दें और उसका उसको यूज़ ना करें, उसका इस्तेमाल नहीं करें। महीने भर बाद जब खेत में आपको खेत में तैयारी करनी होगी, जब जुताई हो जाएगी, तब आप उसको फेंक सकते हैं, डाल सकते हैं। आप 300 से 400 केजी चूना हम इसलिए कह रहे हैं प्रति हेक्टेयर क्योंकि लाइन में आप डालेंगे तो ये कम लगेगा, नहीं तो फिर 5-10 टन आपको चूना डालना पड़ेगा। लेकिन वो अगर आप इस साल डालें तो एक साल छोड़ भी सकते हैं, लेकिन ये जो लाइन में जो चूना डालना है 300 केजी, ये आपको हर साल डालना पड़ेगा, लेकिन इफ़ेक्टिव यूज होगा, सही इस्तेमाल होगा इस चूने का। ये मिट्टी को न्यूट्रल बनाएगा ताकि आपको अधिक से अधिक उपज मिल जाए। खास करके नीचे वाली ज़मीन में दिक्कत नहीं है, ये जो ऊपरी ज़मीन सब है उसमें दिक्कत है। इसलिए तो खेत की तैयारी में ये जो दो चीज़ें हमने बताई, ये बड़ा ही आवश्यक हो जाता है। और रासायनिक खाद का भी आपको इंतजाम कर लेना है। कई बार एसएसपी नहीं मिलता, हमको पता है एसएसपी नहीं मिलेगा, उस समय जो उर्वरक है, रासायनिक उर्वरक, उसकी मार पड़ती है। कई बार हमारे किसान भाई बहन सिर्फ यूरिया डाल देंगे नाइट्रोजन के लिए, सिर्फ डीएपी डाल देंगे, बहुत खुश होंगे तो डीएपी डाल के छोड़ देंगे, तो उनको कैसे मिलेगा? उनको फास्फोरस भी चाहिए, पोटास भी चाहिए, सल्फर भी चाहिए। हमको पत, आपको पता है पोटास हमारे यहाँ ठीक ठाक है, लेकिन फास्फोरस नहीं है, कम है, सल्फर की भी कमी है खेतों में। तो आपको अगर एसएसपी नहीं मिलता है, डीएपी डालना मजबूरी है, तो आपको सल्फर के लिए जिप्सम वगैरह का इंतजाम कर लेना होगा। क्योंकि जैसा हमने कहा कि बैलेंस डोज ऑफ फर्टिलाइजर, रासायनिक खाद का सही सही जो जो चीज़ें चाहिए वो सब डालना ठीक है। हो सकता है कि आपके पास लागत की कमी हो, पैसा कम है हमारे पास, तो ठीक है हम फुल डोज ऑफ फर्टिलाइजर नहीं भी डालें, लेकिन थोड़ा थोड़ा सब डालें। आप मेरी बात समझ रहे हैं? मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि ठीक है 100 के जी नाइट्रोजन नहीं डालें आप, 60 ही के जी डालिए, लेकिन फास्फोरस भी डालना होगा। अगर फास्फोरस 60 के जी हम कह रहे हैं तो ठीक है 40 डालिए, 30 डालिए, पोटास भी आप डालिए, 40 के जी का तो 20 के जी तो डालिए। मतलब आपके पास जो पैसा है उसमें सारे उर्वरकों को डालना आवश्यक है, क्योंकि जब सारी चीज़ें आप डालेंगे तो आपका उपज बढ़िया होगा, अच्छा होगा। तो इस ये हम चाहते हैं कि खेत की तैयारी में इन सब पॉइंट्स को हमारे किसान भाई बहन अभी से ध्यान रखें, अभी से मुस्तैदी से उसका इंतजाम करें।
आप जिसकी चर्चा कर रहे हैं सर, इसी का थोड़ा सा एक्सटेंशन हम, मेरा दूसरा सवाल है वो ये है कि दो तरह की बातें, एक तो है कि भाई आजकल जैविक खेती करिए तो आपको ग्रीन फर्टिलाइजर्स भी हैं, ये सब कुछ हैं।
जी, जी। जी, जी, जी।
और आप अभी चर्चा कर ही रहे थे कि खाद का मतलब यूरिया होता है, मेरे दिमाग में घुसा हुआ है कि यूरिया डाल देंगे तो खाद डाल देंगे, हमारा हमारी तो होती ही है गाँवों में।
हाँ, हाँ, हाँ। जी, जी, जी। हम्म, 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 हम्म।
तो ये जो बैलेंस डोज ऑफ फर्टिलाइज़र है, आ, इसको कैसे बनाएंगे? ये इसमें इसमें माने उर्वरक जब हम डाल रहे हैं तो फसल हमारी कम नहीं हो, फसल प्रभावित नहीं हो, तो इसके लिए हमें क्या क्या करना पड़ेगा? और जो जैविक खेती वर्सेस जो केमिकल फर्टिलाइजर्स के इस्तेमाल वाली खेती है, इस दोनों में क्या फ़र्क है, उपज में क्या फ़र्क पड़ता है?
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म। देखिए, अ, अगर हम जैविक खेती की तरफ जाते हैं तो शुरू में 2-3 साल हो सकता है कि हमको मुनाफा नहीं हो, थोड़ा सा स्ट्रगल करना पड़ सकता है और इसीलिए किसान भाई कई बारी कंप्रोमाइज़ नहीं करना चाहते हैं यील्ड के साथ। इनफैक्ट हम तो बहुत रिकमेंड भी नहीं करते हैं अपने झारखंड स्टेट में, जहाँ पे हम जब केमिकल फर्टिलाइज़र ही पूरा डोज नहीं दे रहे हैं। ये तो पंजाब हरियाणा के लिए अमूमन हम बात करते हैं, जहाँ पे फर्टिलाइज़र का डोज इतना हाई होता जा रहा है कि वहाँ पे सही मायने में अगले जनरेशन खेती कर पाएंगे कि नहीं उस सॉइल पे। इतना ज़्यादा हम लोग फर्टिलाइज़र डालते जा रहे हैं कि वो सॉइल ख़राब होता जा रहा है। अपन लोग तो खरीफ में फसल लेते हैं, रबी में छोड़ देते हैं, तो ऐसे ही वो फर्टिलिटी रीस्टोर हो जाता है। मेरा मतलब है कि जो एग्जॉस्ट हुआ आपके फसल लेने से, क्योंकि 125% क्रॉपिंग इंटेंसिटी हमारे प्रदेश की है, और अगर देश की क्रॉपिंग इंटेंसिटी आप जानना चाहेंगे तो वो 140% है। मतलब कि हम लोग देश से बहुत पीछे चल रहे हैं। एक फसल लगा करके सो जाना है हमको, दूसरी फसल के बारे में सोचना नहीं है। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि आपको दूसरी फसल भी सोचना है, ताकि हमारे प्रदेश का तो फ़ायदा हो ही, अपना फ़ायदा। पहले हम अपने बारे में सोचेंगे तो प्रदेश का फ़ायदा अपने आप होगा। तो ऐसी ऐसी विधि सोचना होगा जिससे कि हम रबी में जो फैलो छोड़ देते हैं, परती छोड़ देते हैं खेत को, धान की कटनी के बाद कोई मतलब नहीं है उस खेत से। समस्याएं हैं, फसल का नुकसान पहुंचाना, ग्रेज कर जाना फसल को, आप अकेले लगाएंगे तो वो बर्बाद होगा, चाहे मवेशी से, चाहे इंसान से, चाहे आपके साथी किसान भाई बहन, तो उसको होने नहीं देंगे क्योंकि आपके यहाँ अकेले कैसे। तो कम्युनिटी बेसिस पे हमको मास लेवल पे सोचना होगा, तय करना होगा, मीटिंग करना होगा अपने गांव में बैठ करके कि हम क्या करें ताकि हम जाड़े में भी फसल ले सके। सिंचाई की सुविधा कम है, बहुत सारी किस्में हम ईजाद कर रहे हैं ड्रॉट रेसिस्टेंस, इसमें ड्रॉट टॉलरेंस है, मतलब सूखे से लड़ने की क्षमता है उस किस्म में। अगर पानी नहीं भी ऊपर वाले की मेहरबानी हुई तब भी आपको कुछ ना कुछ फसल मिल जाना है। अवधि हम कम करते जा रहे हैं। आप देखेंगे कि 50-55 दिन में हम मूंग ले रहे हैं, आप देखेंगे कि हम 65 दिनों में उड़द ले रहे हैं, आप देखेंगे कि हम रहर 130 दिन में ले रहे हैं। तो जो पहले जो अवधि लंबी हुआ कर, और ये हमारे रिसर्च का मुख्य मुद्दा इन दिनों है कि कम अवधि की फसल हम लें। तो समस्याएँ बहुत हैं, लेकिन हमको जागरूक होकर के सही टेक्नोलॉजी, हम आपके पास यहाँ क्यों आते हैं? क्योंकि जो हमारा ज्ञान है वो हम किसी तरह से आप तक पहुँचाएँ, और ये बहुत ही बड़ी बढ़िया जरिया है जिसके तहत हम आप तक पहुँच सकते हैं। हम लोग आपके पास जाते हैं, किसान के घर भी जाते हैं, खेत भी घूमते हैं, किस्मों किस्में भी देते हैं, बहुत सारा तर, लेकिन वो कितने किसान को हम दे पाएंगे? यहाँ बैठे बैठे तो हम अपने प्रदेश के सारे किसानों से रूबरू हो सकते हैं और बहुत सारी चीज़ें आपसे शेयर कर लेंगे। अगर दो तीन प्रतिशत किसान भी हमारी बात सुन करके उसमें अमल कर लेते हैं तो हमारा जो काम है वो लगेगा कि हम काम कुछ कर पाए।
चलिए सर, और ये बताइए कि जैसे बीज का जब बीज उपचार की बात होती है कि बीज का उपचार करके ही लगाएं ताकि फसल अच्छी हो, तो कैसे करते हैं, सटीक विधि क्या है?
सर, इसमें भी हमारा प्रदेश थोड़ा पिछड़ा हुआ है, क्योंकि अपनी कमी अपनों के बीच में शेयर करने में कोई शर्म हमें नहीं होती है।
नहीं, बिल्कुल हम उसके लिए बैठे हैं।
और ये बड़ा ही ज़रूरी है कि इन दिनों हम एक बीमारी से बचाव के लिए बीजोपचार जो रिकमेंडेड है वो भी नहीं करते हैं। कई बार तो हम अच्छे अच्छे अनुसंधान केंद्रों पे जब जाते हैं और वो बताते हैं कि सर ये बीमारी आ गई, तो हमने पूछा कि भाई आपने सीड ट्रीटमेंट किया हुआ है, तो वो कहते हैं कि नहीं सर हम तो ऐसे ही लगा दिए। तो अगर हमारे अनुसंधान केंद्रों पे अगर बीज का उपचार नहीं होता है तो हम कैसे अपने किसान भाई बहनों से ये उम्मीद लगाए बैठे हैं कि अब वो बीजोपचार कर, क्योंकि वो तो उनको तो और जल्दी होती है कि आप मतलब जैसे ही मौका मिला चलो बीज खेत में रोपा करो, चाहे बो दो, चाहे जो करो, लेकिन आपको बाद में बहुत सारी समस्या आ सकती है बीमारी की, कीड़े मकोड़े की।
हम्म।
उससे बचने के लिए हमको अगर हम अगर सतर्क रहें तो शायद हम पहले जान पाएँ अपने शरीर के बारे में और वो चीज़ें हम शायद आने नहीं दें। तो उसी तरह से आपको अपने फसल में बीमारी कीड़े से पहले बचाव हो ही ना, इसका इंतजाम पहले करें, क्योंकि अगर बीज का उपचार आप करते हैं बीमारी के लिए बेविस्टीन हम सभी जानते हैं, करते कम लोग हैं, जानते सब लोग हैं कि एक किलो बीज के लिए दो ग्राम बेविस्टीन दवा में मिला करके उपच, आप उसको उपचारित करके तब आप लगाएं। मैं तो सिर्फ बीमारी नहीं, कीड़े मकोड़े से ही बचाने के लिए बता रहा हूँ। क्लोरोपायरीफॉस दवा जो है उसका करीब एक किलो बीज में पाँच मिलीलीटर वो भी दवा आप डाल सकते हैं। राइजोबियम कल्चर की बहुत चर्चा हो रही है। आपके जितने भी दलहनी फसल हैं उनकी गांठों में राइजोबियम होता है, लेकिन इन दिनों लैब में तैयार करते हैं राइजोबियम कल्चर और उससे बीज को उपचारित करते हैं ताकि जड़ की जो गांठ, जड़ों की जो गांठें हैं वहाँ पे जो उपलब्धता है वो बहुत बढ़ जाए और बढ़ जाए और वातावरण में जो नेत्रजन है उसका आपके फसल को फ़ायदा मिले, वो फसल तक पहुँचे जड़ों के माध्यम से मिट्टी में आए और वहाँ से आपकी फसल को मिले। उस फसल को नेत्रजन कम तो चाहिए ही चाहिए, आपके दूसरी जो फसल आप लगाएँगे उसमें नेत्रजन भी कम चाहिए होगा। दूसरी चीज़ फास्फोरस की भी कमी हमने बताई, तो उसके लिए पीएसबी कल्चर, जैसे आप राइजोबियम कल्चर करते हैं, और मैंने कई बार बताया हुआ है आपको कि कैसे करें। एक तो पैकेट्स पे लिखा होता है, फिर भी आपको फिर से मैं दोहराता हूँ, 100 ग्राम आप गुड़ ले लीजिए, आधा लीटर पानी में उसको गर्म करिए, मिलाइए, जब वो डिज़ोल्व हो जाए, मिल जाए, तब उसको ठंडा होने दीजिए, उसमें एक पैकेट राइजोबियम कल्चर का डाल दीजिए। उसको फिर मिला करके अब एक किलो, एक किलो बीज नहीं, चार, अगर मान लीजिए आधा एकड़ बीज, अगर एक एकड़ में अरहर की आठ किलो बीज हम उपचारित कर सकते हैं, तो ये एक पैकेट से आधा एकड़ मतलब चार किलो बीज आधा एकड़ में राहड़ का लगता है। उसी तरह से अन्य फसलों का बीज दर हमको जानना होगा। अगर मान लीजिए धान का 60 से 80 किलो हम बीज लेते हैं, अगर हाइब्रिड नहीं है तो ठीक है। उसी तरह से ये एक एकड़ का आधा हिस्सा एक पैकेट, अगर एक एकड़ को उपचारित करना है तो आपको दो पैकेट चाहिए होगा। तो इस तरह से बीजोपचार करिए, बेबिस्टीन से भी करिए, क्लोरोपैरिफास से कीड़े के लिए करिए और राइजोबियम कल्चर से भी करिए, ताकि 20 से 25 प्रतिशत उपज हमको ज़्यादा मिले।
ठीक है, अब मेरे पास दो ही मिनट है, तो मेरे पास दो सवाल है, मैं एक ही साथ पूछता हूँ।
जी।
एक तो ये कि जो खरपतवार नासी है आ, वो कई बार मिलता नहीं है जब सीज़न आता है तो तो उसके लिए क्या करें?
हाँ हाँ हाँ।
और दूसरा सवाल ये है कि जो आ, हम जिन किस्मों की बात करते हैं कि भाई हमारे झारखंड में कौन सी किस्मों को लगानी चाहिए, अनुशंसित किस्में क्या हैं यहाँ यहाँ की, वो दोनों बताइए।
बिल्कुल, मैं जल्दी जल्दी में बताता हूँ आपको। दो दवाएँ याद रखनी होगी। एक तो जो प्री इमरजेंस, मतलब आप लगाते हैं खेत में और अंकुरन से पहले आपको पेंडीमेथिलीन दवा करीब एक लीटर पानी में पाँच एम एल मिला करके डालिए। और पोस्ट इमरजेंस दवा है, जैसे ईमाजेथाई पर हम लोग दलहनी फसल तिलहनी फसल में ईमाजेथाई पर दवा डालते हैं, ये 750 मिलीलीटर एक लीटर पानी में मिला करके आप छिड़काव करेंगे तो खरपतवार की समस्या, क्योंकि बरसात में बहुत ज़्यादा खरपतवार की समस्या होती है, तो आपको इन दो दवा को अगर याद रखेंगे तो इसका निदान होगा। दूसरी चीज़ कि हमारे प्रदेश में हाइब्रिड बहुत चल रहा है, चाहे वो मक्का हो चाहे धान हो, कौन सा हाइब्रिड लगाना है उसको भी रिकमेंड किया जाता है, अनुशंसित किया जाता है प्रदेश के लिए। उसको हमारे किसान भाई बहन कभी अगली बार जब हम आएंगे तो आपको बताएंगे, लिस्ट बताएंगे कि ये फसल है तो ये किस्में ही लगेंगी, ये फसल है तो ये किस्में ही लगेंगी। और ये बहुत ज़रूरी है आपके जो खरीफ की जो तैयारी है उसमें इस, इसका भी बहुत योगदान है कि आप जानें। हमारे यहाँ से जो किसान डायरी निकलती है वो आप एक खरीद लें और उसमें सारी किस्में दी हुई हैं।
सारी चीज़ें दी हुई हैं। अगर आप उसको लेना चाहें उसमें तो आपका काम वहाँ चल जाना है, नहीं तो जो भी आ, आ, हमारे विश्वविद्यालय में कोई जो भी वैज्ञानिक हैं वहाँ उनसे आपको पता चल सकता है कि कौन सी अनुशंसित किस्में है जिसको हमारे किसान भाई लगाएं। ये जानना बहुत ही आवश्यक है। फालतू फालतू किस्में बेचने वाले बेच देते हैं, हमारे किसान भाई को समस्या आती है, तो इसकी समस्या ना हो ये हम। और बहुत सारी शुभकामनाएं इस khariffasal में अच्छी उपज के लिए आप सबको।
सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हम लोग जल्दी ही आपको फिर बुलाएंगे ताकि हम किस्मों पे जो अनुसंधान किस्में हैं झारखंड उनके बारे में बात कर सकें, ताकि आप भी ये समझ पाएँ कि बाज़ार में जो बीज बिक रहा है दरअसल वो आपके यहाँ काम करेगा कि नहीं करेगा। हो सकता है बंगाल के लिए काफ़ी अच्छा हो, बिहार के लिए काफ़ी अच्छा हो, लेकिन आपके लिए ठीक नहीं हो।
जी जी
तो इसको जानना ज़रूरी है। हम लोग जल्दी ही इस पर एक दूसरा कार्यक्रम करेंगे। मुझे इस कार्यक्रम को फ़िलहाल रुकने की इजाज़त दीजिए। अगले सप्ताह आपसे इसी दिन इसी वक्त फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।
जोहार।